दोस्तों, हमारी एप्लीकेशन Vishnu ECONOMICS SCHOOL में आपको 250 से भी अधिक कोर्स मिलेंगे, जो कि UGC NET, PGT economics, assistant professor, इसके अलावा UPSC economics optional, MA economics and UG economics के हैं। इसके अलावा इस पूरे के पूरे एप्लीकेशन में आपको वीडियो कोर्स के अलावा टेस्ट सीरीज और नोट्स भी मिलेंगे। इसके अलावा फ्री नोट्स अगर आप डाउनलोड करना चाहें तो आप हमारी एप्लीकेशन के जो 3 डॉट है उसमें आपको स्टडी मटेरियल का ऑप्शन मिलेगा, यहां से आप फ्री नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आप बच्चों को समझाने वाले हैं Schumpeter model of economic development. बच्चों, ये जो टॉपिक है ये अगर आप UGC NET के स्टूडेंट हैं तो आपको दो बार पढ़ना पड़ेगा। एक बार मैक्रो में पढ़ना पड़ेगा शुम्पीटर के बिजनेस साइकिल के रूप में, और एक बार आपको पढ़ना पड़ेगा ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, जो आपका सिलेबस है ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वाला, उसमें भी पढ़ना पड़ेगा, जिसमें आपको मॉडल ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट है उसके अंदर आपको पढ़ना पड़ेगा। यानी कि दो बार आपको टॉपिक पढ़ना पड़ेगा। बेसिकली जो शुम्पीटर है उन्होंने बताया किस तरीके से इनोवेशन के माध्यम से बिजनेस साइकिल आते हैं और ये जो इनोवेशन है ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट का कारण बनता है। इसीलिए आपको ये दोनों के दोनों टॉपिक एक साथ ही पढ़ने हैं। तो बच्चों, मैं आपको ये बता देता हूं कि कोई भी इकोनॉमी जब स्टार्ट होती है तो वो स्टेशनरी इक्विलिब्रियम से स्टार्ट होती है। स्टेशनरी इक्विलिब्रियम का मतलब है, जैसे अगर आपने कभी कुत्ते को अपनी पूंछ को आ, मतलब ऐसे गोल गोल घूमते देखा हो, तो इसका ये एक तरीके का स्टेशनरी इक्विलिब्रियम है, मतलब एक तरीके का गोल गोल घूमना, ऐसे ऐसे घूमना, और अपनी जगह पे ये स्थिर रहती है, यानी कि किसी भी तरीके का परिवर्तन नहीं आता। इसी को इकोनॉमिक्स में स्टेशनरी स्टेशनरी इक्विलिब्रियम कहा जाता है, यानी कि कोई भी चीज जब अपनी जगह पे अपनी धुरी पे घूमती रहती है, इस कंडीशन में जितने भी फैक्टर हैं वो एम्प्लॉयड होते हैं, प्रॉफिट जीरो होता हो, हो रहा होता है, there is no net saving, किसी, किसी प्रकार की सेविंग नहीं होती, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं होता, कोई ग्रोथ नहीं होती पॉपुलेशन में, कोई इन्वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट नहीं होता। कहने का मतलब यह है कि जो प्रक्रिया है वो बार बार दोहराई जाती है, यानी कि लोग प्रोडक्शन करेंगे उसी को कंज्यूम कर लिया जाएगा, फिर उसके बाद दोबारा प्रोडक्शन होगा उसी को कंज्यूम कर लिया जाएगा। किसी भी तरीके से प्रोडक्शन को बढ़ाने का कोई मोटिवेशन इकोनॉमी में नहीं है। एक तरीके से इकोनॉमी बहुत ही नीरस है, बहुत ही आप कह सकते हो बुझ बुझी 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 सी है, और जो प्रक्रिया चल रही है उसी प्रक्रिया को बार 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 दोहराया जा रहा है। तो उन्होंने जो अपनी स्टार्टिंग की थी वो स्टेशनरी इक्विलिब्रियम से की थी, और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको स्टेशनरी इक्विलिब्रियम का मतलब समझ में आ गया होगा। यानी कि जब कोई प्रक्रिया एक ही धुरी पर बार बार दोहराई जाती है, आप रोज सुबह छह बजे उठते हो, रोज दस बजे सो जाते हो, ये प्रक्रिया बार बार दोहराई जाती है, उसी को बोलते हैं स्टेशनरी इक्विलिब्रियम। यानी कि जो लगातार होता रहता है उसी को लगातार होते रहना ही की प्रक्रिया जो है वो इकोनॉमी में पाई, पाई जाती है। लेकिन अब डेवलपमेंट कैसे हो? देखिए, डेवलपमेंट के लिए जरूरी है इनोवेशन। यानी कि उन्होंने बताया According to him, economic development only possible by the disturbing of circular flow and it is possible through innovation. यानी कि जब तक इस सर्कुलर फ्लो में डिस्टर्बेंस नहीं होगा, जब तक ये सर्कुलर फ्लो टूटेगा नहीं, तब तक इकोनॉमिक डेवलपमेंट पॉसिबल नहीं है। और इकोनॉमिक डेवलपमेंट करने का काम जो है वो डेवलपमेंट करने का काम इनोवेटर कर सक, करता है। बच्चों मैं आपको बता देता हूं कि इनोवेटर जो है वो पूंजीपति नहीं है। इनोवेटर का मेन काम होता है इनोवेशन करना, यानी कि कोई नई टेक्नोलॉजी लेकर आना, नए प्रोडक्ट को लेकर आना। तो बच्चों शुम्पीटर ने पांच प्रकार के इनोवेशन बताए जो कि किसी इकोनॉमी में इनोवेशन लेकर आने का काम करते हैं। जैसे इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू प्रोडक्ट। मान लीजिए आपने क्या किया, एक मोबाइल फोन लेकर आए। मोबाइल फोन तो सभी के पास मोबाइल फोन है, आपके पास भी स्मार्टफोन है, हमारे पास भी स्मार्टफोन है, लेकिन मोबाइल इस तरीके का आया जैसे टच स्क्रीन आई, वो एक इनोवेशन था। लेकिन धीरे धीरे सभी फोन टच स्क्रीन आने वाले लगे। इसी तरीके से मान लीजिए फोन इस तरीके का आया कि वो आपका एक तरीके का एक्सरा निकाल सकता है, बिल्कुल सिंपल तरीके से आप समझ लीजिए, या आप कह सकते हो थ्री डी फोटो क्रिएट कर सकता है, मतलब एक तरीके से आप उसको घुमा के चारों तरफ से देख सकते हो, ऐसी कैमरा आया मान लीजिए थोड़ी देर के लिए, तो three D cam three D three D pic खींचने वाला मोबाइल फोन आ गया। अब ये न्यू इनोवेशन है। इसी तरीके से introduction of new method of production, यानी कि कोई ऐसी टेक्नोलॉजी खोज लेना, एक ऐसा मेथड ढूंढ लेना जो पहले था ही नहीं। यानी कि आपने क्या किया, मान लीजिए इलेक्ट्रिसिटी से, मतलब बल्ब जो है वो, मान लीजिए कार को चलाने में कोई ऐसी टेक्नोलॉजी आ गई कि पानी में वो कोई लिक्विड मिलाने से कार पानी से चलना शुरू कर देती है, तो एक नई तरीके का चीज आ गई है, इसको भी इनोवेशन कहेंगे। ओपनिंग अ न्यू मार्केट, यानी कि ऐसा बाजार खोज लेना जहां पे आपका पहले सामान बिकता नहीं था, उसको भी इनोवेशन कहेंगे। या आपने कोई new source of raw material ढूंढ लिया, ये भी इनोवेशन होगा। या आपने क्या किया, the carrying out new organisation of any industry like creation of monopoly, यानी कि आपने क्या किया, किसी और को हटा के मोनोपोली अपने मार्केट में क्रिएट कर ली। कहने का मतलब यह है कि ये पांच तरीके के जो चेंज हैं वो इनोवेशन कहलाते हैं। तो शुम्पीटर मानना था कि आपने नया प्रोडक्ट खोल खोज लिया, या नए मेथड बना लिया प्रोडक्शन करने का, या आपने नया मार्केट खोज लिया, या आपने नया सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल बना लिया, जैसे लिथियम की बैटरी आ गई है। इसी तरीके से आपने क्रिएशन ऑफ मोनोपोली कर ली। ये सारे के सारे इनोवेशन है। इनोवेशन की वजह से ये सर्कुलर फ्लो जो है, जो बार बार घटना घट रही है, ये टूट जाता है और उसी की वजह से डेवलपमेंट आता है। तो किस तरीके से डेवलपमेंट आता है, किस तरीके से उन्होंने बिजनेस साइकिल को समझाया, वो हम आगे बात करेंगे। According to Schumpeter, in the introduction of new product and and improvement in the existing one that development sustainable development, यानी कि बार बार परिवर्तन आने को ही सस्टेनेबल डेवलपमेंट उन्होंने कहा। तो बच्चों किस तरीके से डेवलपमेंट आता है उससे पहले आप दो चीज समझ लीजिए, एक इनोवेटर का रोल क्या है, दूसरा प्रॉफिट का रोल क्या है।
तो बच्चों इनोवेटर को शुम्पीटर ने डेवलपमेंट की की माना, यानी कि उन्होंने माना कि जो इनोवेटर नहीं होगा तो कभी भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं हो सकता। इनोवेटर का काम है इनोवेशन करना। कैपिटलिस्ट की तरह वो पूंजी के पूंजी नहीं लगाता बल्कि अपनी बुद्धि लगाता है, माइंड को क्रिएट करता है। कैपिटल जो पूंजीपति है, जो कैपिटलिस्ट है वो तो पूंजी लगाता है और जो इंटरेस्ट है वो लेता है, लेकिन इनोवेटर नए बिजनेस में जहां पे रिस्क बहुत हाई है वहां उतरता है और न्यू प्रोडक्ट को लॉन्च करता है। तो उन्होंने बताया कि दो चीजों की रिक्वायरमेंट होती है इनोवेटर को, एक तो टेक्नोलॉजिकल नॉलेज, दूसरा फाइनेंस। उन दोनों को ही शुम्पीटर ने बैरियर नहीं माना। उन्होंने बोला कि टेक्नोलॉजिकल नॉलेज का अथाह भंडार मौजूद है जिसको अभी खोजा नहीं गया गया है। इसका मतलब वो ये मानते थे कि टेक्नोलॉजिकल नॉलेज आ जाएगी, उसको कोई दिक्कत नहीं है। और फाइनेंस को भी उन्होंने दिक्कत नहीं माना। उन्होंने माना कि जो इनोवेटर है वो आसानी से बैंक से लोन लेकर अपने इनोवेशन को फाइनेंस कर सकता है। यानी कि ये जो दो हेडल थे उनको भी शुम्पीटर ने खत्म कर दिया। प्रॉफिट की बात करें तो बच्चों कोई भी इनोवेटर जो होता है वो प्रॉफिट के लिए काम करता है और प्रॉफिट जो होता है वो डायनामिक चेंज की वजह से होता है। यानी कि प्रॉफिट किसी भी इकोनॉमी में तब तक होता रहेगा जब तक कि जो भी इनोवेशन हुआ है वो जनरल नहीं हो जाता। मान लीजिए थ्री डी फोन आया, थ्री डी फोन आने से जो थ्री डी फोन बनाने वाली कंपनी है उनको प्रॉफिट होगा, लेकिन बाद में क्या होगा, सभी कंपनियां थ्री डी फोन ही बनाएंगी, सभी कंपनियां थ्री डी फोन ही बनाएंगी, कोई कंपनी ऐसी नहीं होगी जो नॉर्मल फोन बनाएगी, टच स्क्रीन बनाएगी, सभी थ्री डी फोन बनाएंगी। इससे क्या होगा, टच स्क्रीन बाजार से गायब हो जाएगी और थ्री डी फोन मार्केट में रह जाएंगे। यानी कि तब तक कंपनियों को प्रॉफिट होता रहेगा जब तक कि जो इनोवेशन किया गया है वो जनरल नहीं हो जाता। तो बच्चों अभी तक हमने देखा कि इनोवेशन क्या होता है, प्रॉफिट क्या होता है। अब हम इनके बिजनेस साइकिल को समझने का कोशिश करते हैं और ये बच्चों आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं एक एक करके आपको समझाने का कोशिश करूंगा। Schumpeter model start with the breaking of the circular flow with an innovation in the form of a new product by enterprise entrepreneur from the purpose of earning profit. यानी कि जो सर्कुलर फ्लो उन्होंने बनाया था, बार बार एक ही प्रक्रिया घूम रही है, घूम रही है, घूम रही है, उसमें इनोवेशन होता है, इनोवेशन होता है, इनोवेशन ऑफ न्यू प्रोडक्ट होता है। तो जैसे इनोवेशन ऑफ न्यू प्रोडक्ट आएगा, जो कंपनियां थ्री डी फोन बना रही हैं उनको प्रॉफिट होना शुरू हो जाएगा। हालांकि इसके लिए जो फाइनेंस है वो बैंक से लिया गया है, लोन बैंक से लिया गया है, लेकिन वो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि प्रॉफिट होना शुरू हो जाएगा। और जैसे ही कंपनी का प्रॉफिट प्रॉफिट हो जाता है और कंपनी भी थ्री डी फोन बनाएंगी, तो इसको बच्चों हमने एक डायग्राम के थ्रू समझा देते हैं। देखिए डायग्राम में आपको समझाने का प्रयास ये कर रहा हूं, देखिए समझने की कोशिश कीजिएगा बच्चों। सबसे पहले हो क्या रहा है, ये मान लीजिए हम फुल एम्प्लॉयमेंट मान लेते हैं, एक मिनट बेटा, ये मान लीजिए फुल एम्प्लॉयमेंट का लेवल है, यानी इकोनॉमी में ये फुल एम्प्लॉयमेंट है, ये इकोनॉमी को चाहिए ही चाहिए।
ओके जी, सबसे पहले क्या होता है, प्राइमरी वेव्स आती हैं। और ये प्राइमरी वेव्स किसकी वजह से आई हैं, मैं यहां पे लिख देता हूं प्राइमरी वेव्स। ये प्राइमरी वेव किसकी वजह से आई हैं, जो प्राइमरी वेव्स आई हैं ये आई हैं इनोवेशन की वजह से। यानी कि जब एक नया प्रोडक्ट लॉन्च होता है तो नए प्रोडक्ट लॉन्च होने के साथ, थ्री डी फोन लॉन्च होने के साथ जो थ्री डी फोन बनाने वाली कंपनियां हैं वो सक्सेसफुल हो जाती हैं। और जब ये थ्री डी फोन वाली कंपनियां सक्सेसफुल हो जाती हैं तो केवल ये थ्री डी फोन तक ही सीमित नहीं रहता, बल्कि प्रोसेस चलता ये है। देखिए प्रोसेस क्या रहता है कि इंट्रोडक्शन ऑफ न्यू इनोवेशन हुआ, इसकी वजह से इनकम बढ़ी, इनकम बढ़ने से कंजम्पशन बढ़ेगा, कंजम्पशन बढ़ने से इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट बढ़ने से इसको कहेंगे प्राइमरी वेव्स। और प्राइमरी वेव्स के बाद सेकेंडरी वेव्स आएंगी। सेकेंडरी वेव्स कब आएंगी? क्योंकि जो जो इनकम बढ़ रही है वो टीवी की डिमांड भी बढ़ाएगा, वो एसी की डिमांड भी बढ़ाएगा, वो फ्रिज की डिमांड भी बढ़ाएगा। मोबाइल कंपनियां एक बार डेवलप हो गई, उसको बोलते हैं प्राइमरी वेव्स। लेकिन मोबाइल कंपनियों की वजह से इंडस्ट्री में और भी इंडस्ट्री का डेवलपमेंट होगा। मान लीजिए मोबाइल कंपनी डेवलपमेंट होने की वजह से आ, लोगों की इनकम बढ़ी, अब ये इनकम से कोई लोग टीवी खरीदेंगे, एसी खरीदेंगे, फ्रिज खरीदेंगे, कार खरीदेंगे, उससे कार की डिमांड भी बढ़ेगी, कार की डिमांड बढ़ेगी तो रबर की डिमांड भी बढ़ेगी, प्लास्टिक की डिमांड बढ़ेगी और इकोनॉमी में सेकेंडरी वेव्स आ जाएगी, जिसको उन्होंने सेकेंडरी वेव्स कहा। यानी कि केवल और केवल एक इंडस्ट्री तक सीमित नहीं रहेगा, बल्कि बाकी की इंडस्ट्री में भी ये वेव पहुंचेगी, जिसको उन्होंने सेकेंडरी वेव्स कहा या बूम कहा। इसको हम बूम भी बोल सकते हो या सेकेंडरी वेव्स भी उन्होंने कहा। ओके बच्चों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। यानी कि सेकेंडरी वेव्स आएंगी। सेकेंडरी वेव्स क्यों आई? क्योंकि प्राइमरी वेव की वजह से जो मोबाइल इंडस्ट्री है उसका डेवलपमेंट हुआ, मोबाइल इंडस्ट्री का डेवलपमेंट होने से कार इंडस्ट्री का डेवलपमेंट हुआ, कार की वजह से रबड़ का हुआ, रबड़ की वजह से प्लास्टिक का हुआ, प्लास्टिक की वजह से लेबर का हुआ, और सभी को इनको मिलाकर उन्होंने सेकेंडरी वेव्स कहा। लेकिन एक समय के बाद जो न्यू प्रोडक्ट है वो start appearing in the market, और इसकी वजह से जो जो ओल्ड प्रोडक्ट है वो डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। यानी कि मार्केट में सारे के सारे फोन जो है वो गायब हो जाएंगे, केवल थ्री डी फोन ही रह जाएगा, ऐसा उनका मानना था। इसकी वजह से क्या होगा, कुछ कंपनियां अपने आप को खत्म कर लेंगी, लिक्विडेशन हो जाएगी। इसकी वजह से जो डिमांड है वो गिटे गिरेगी, डिमांड गिरेगी तो प्राइस भी गिरेगा, प्राइस गिरेगा तो लिक्विडेशन, तो और कंपनियां भी लिक्विडेशन आएंगी, जिससे कि रिसेशन कहा। देखिए समझने की कोशिश कीजिएगा, जब सभी कंपनियां थ्री डी फोन बनाना शुरू कर देंगी तो जो कंपनियां थ्री डी फोन को अडॉप्ट नहीं कर पाई, यानी कि जो पुराने फोन को ही बनाती रही, उनको मार्केट छोड़नी पड़ेगी। यानी कि मार्केट छोड़ने का मतलब है डिमांड घटना। डिमांड घटने से केवल एक इंडस्ट्री की डिमांड नहीं घटेगी, बल्कि बाकी की इंडस्ट्री पे भी इसका बुरा असर पड़ेगा, तो उसकी वजह से रिसेशन आ जाएगा। अब जो कंपनियां थ्री डी, अब देखिए रिसेशन जैसे स्टार्ट होता है, जो कंपनियां प्रॉफिट कमा रही थी, यानी कि जिन, देखिए रिसेशन का मैं डायग्राम आपको बता देता हूं, इस तरीके का रिसेशन उन्होंने बोला, यानी कि ये तो बूम हो गया, यहां से रिसेशन हो गया, रिसेशन की वजह से जो कंपनियां इनोवेशन किया है, जिन्होंने बैंक लोन ले लेके इनोवेशन किया है, तो वो बैंक का पैसा वापस करना शुरू कर देंगी प्रॉफिट में से। इसकी वजह से मार्केट में मनी की जो सप्लाई है वो कम हो जाएगी। मार्केट में मनी की सप्लाई घटने से प्राइस जो है वो गिरेगा, प्राइस गिरने की वजह से जो डिप्रेशन है वो आ जाएगा। मैं आपको देखिए दोबारा समझाने का प्रयास करता हूं। हुआ ये है, नंबर वन इनोवेशन आया, देखिए मैं आपको बता देता हूं, नंबर वन इनोवेशन आया, इनोवेशन आने से प्रॉफिट आया, प्रॉफिट आने से कंजम्पशन बढ़ा, इससे इन्वेस्टमेंट बढ़ा, इसे बोलेंगे प्राइमरी वेव्स। ये हमारी प्राइमरी वेव्स है जो कि मोबाइल इंडस्ट्री में आया। मोबाइल इंडस्ट्री में आने की वजह से और भी इंडस्ट्री का डेवलपमेंट हुआ जिसको सेकेंडरी वेव बोला। लेकिन धीरे धीरे थ्री डी फोन ही यूज होंगे, बाकी के फोन खत्म हो जाएंगे, जिसकी वजह से डिमांड घटेगी, जिसकी वजह से रिसेशन शुरू हो जाएगा। जो कंपनियां थ्री डी फोन बना के प्रॉफिट कमा रही हैं वो बैंक को पैसे की सप्लाई, पैसा वापस करना शुरू कर देंगी। इसकी वजह से डिप्रेशन आ जाएगा, क्योंकि मार्केट में पैसा बहुत कम हो जाएगा, डिप्रेशन आ जाएगा। लेकिन डिप्रेशन हमेशा जिंदा नहीं रहेगा, कुछ नए इनोवेटर भी आएंगे जो दोबारा से कोई नया फोन लेकर आएंगे, नई तरीके की चीजें लेकर आएंगे और इनोवेशन की प्रक्रिया फिर से प्रारंभ हो जाएगी, फिर से इनोवेशन स्टार्ट हो जाएगा। यानी कि ऐसा नहीं है कि एक बार जो प्रक्रिया खत्म हो गई वो खत्म हो जाएगी, फिर से कुछ लोग नए आएंगे, फिर से नए लोग आएंगे, फिर से नए प्रोडक्ट आएंगे, फिर से डिमांड बढ़ेगी और एक बार फिर से इकोनॉमी वही इस, उसी स्तर पे पहुंच जाएगी जिस स्तर पे पहले थी। तो यही बात बच्चों यहां पे भी लिखी हुई है। Once again the economy come across the equilibrium, एक बार जब फिर से इक्विलिब्रियम कंडीशन आ जाएगी, the new boom period start with the new set of innovation and economy start recovery, फिर से रिकवरी स्टार्ट हो जाएगी। This process of capitalism capitalist develop may be regarded as creative destruction, destruction. इसको क्रिएटिव डिस्ट्रक्शन कहा गया उन्होंने। बेसिकली कहने का मतलब ये हुआ, सिंपल शब्दों में आपको समझाया जाए, मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से समझाने का कोशिश करूंगा कि कोई भी न्यू प्रोडक्ट आता है, थ्री डी मोबाइल फोन आता है, तो इससे क्या होगा, इसको बोलेंगे प्राइमरी वेव्स। लेकिन इसकी वजह से कार की डिमांड बढ़ेगी, एसी की डिमांड बढ़ेगी, इसको बोलते हैं सेकेंडरी वेव्स, और इकोनॉमी में बूम क्रिएट हो जाएगा। लेकिन जो ओल्ड प्रोडक्ट हैं वो मार्केट से गिरना शुरू हो जाएंगे, हटना शुरू हो जाएंगे, जिसकी वजह से रिसेशन शुरू हो जाएगा। रिसेशन की कंडीशन में जो लोन है उनका रीपेमेंट कर दिया जाएगा। उनके रीपेमेंट करने से आप कह सकते हो एक तरीके से डिप्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन उसके बाद न्यू इनोवेटर फिर से आएंगे, न्यू इनोवेशन आएगा और न्यू इनोवेशन की वजह से फिर से रिकवरी होगी।
और एक बार फिर से इकोनॉमी बूम की कंडीशन को अचीव कर लेगी। सिंपल शब्दों में बच्चों यही यही पूरा का पूरा बिजनेस साइकिल है। बिजनेस साइकिल बहुत सिंपल है। आपको क्या करना है, एक लेवल ले लेना है फुल एम्प्लॉयमेंट का और इस तरीके से बिजनेस साइकिल बनाना है। इसी को उन्होंने ग्रोथ कहा, यानी कि ये सेकेंडरी वेव्स का और प्राइमरी वेव्स इस तरीके से आती है। एक बार प्राइमरी वेव्स आएगी लेकिन सेकेंडरी वेव काफी लंबे समय तक बच्चों चलती रहेगी। ये पूरी की पूरी थ्योरी है, इसकी कुछ क्रिटिसिज्म भी है, वो हम एक बार डिस्कस कर सकते हैं कि उनकी जो पूरी की पूरी थ्योरी है वो इनोवेशन पर बेस्ड है, यानी कि उन्होंने केवल इकोनॉमिक डेवलपमेंट में इनोवेशन माना, जबकि रियल लाइफ में देखोगे तो केवल इनोवेशन से ही इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं होता, कैपिटल की जरूरत भी होती है और भी बहुत सारी रिक्वायरमेंट होती है। इसके अलावा economic development is result of cyclical process, यानी उनको उन्होंने माना कि उतार चढ़ाव इस तरीके से इकोनॉमिक ग्रोथ आती है, ये मानना भी बिल्कुल गलत है। Innovation is the is the causes of economic development, ये तो दो बार हो गया मुझे लग रहा है। Importance is given to bank credit, उन्होंने बहुत ज्यादा बैंक क्रेडिट को लोन दिए, इंपॉर्टेंस दिया है, लेकिन जो न्यू इनोवेटर्स होते हैं उनको बहुत आसानी से बैंक लोन नहीं मिलता है। इसके अलावा उन्होंने सेविंग के रोल को बहुत इंपॉर्टेंट कर दिया है, जबकि बाद में आप देखोगे ग्रोथ मॉडल में काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया है सेविंग के मॉडल को। इसके अलावा not perfect theory for under developed countries, यहां के लिए ये थ्योरी आप कह सकते हो एक तरीके से सफिशिएंट नहीं, लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे तो शुम्पीटर की जो थ्योरी है वो हमें बताती है कि किस तरीके से इनोवेशन किसी भी कंट्री के इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए जरूरी है। तो दोस्तों मैं आपको यह भी बता देता हूं कि ये जो थ्योरी है जो हमने कराई है ये हमारे वीडियो कोर्स का पार्ट है। हम UGC NET, PGT economics, तमाम तरीके के कोर्सेज बच्चों को पढ़ाते हैं, करवाते हैं। तो ये हमारी एप्लीकेशन है, आप हमारे एप्लीकेशन के थ्रू ये सारे के सारे कोर्सेज को एक्सेस कर सकते हो। एप्लीकेशन का नाम Vishnu ECONOMICS SCHOOL है। यहाँ पे हम Website के माध्यम से दिखा रहे हैं। इसमें आपको notes, test series, video course, तमाम चीजें बच्चों आपके लिए उपलब्ध हैं और ये सारी की सारी वीडियो आपके लिए उपलब्ध है बच्चों। तो आप, मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमारी वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और एप्लीकेशन में आपको फ्री नोट्स भी अवेलेबल है, उनको भी आप एक्सेस कर सकते हो। इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू.